रुकें, सब ठीक है, चले अंदर आ जाएं रुकें, आ जाएं क्या हकीकत में हमारा ख़ाफ पुरा-पुरा है मुझे यकीन नहीं हो रहा कि एक सुप्रीम बैंपायर कैंडी हमें बाइट करके बैंपायर्स में तब्दिल कर रही है मुझे काटें एक बच्चे को यहां दाखिर होने के इजाज़त किस ने दी सेक्यारिटी होनी चाहिए थी आसली वैंपायर हाइट मीटर मौफ करना तुम वैंपायर बनने के काबिल नहीं हो जाओ, क्यों रुक जाए एरिका मुझे भी पांक्स और एटर्नल लाइफ चाहिए एरिका, शान्त हो जाओ अपने आपको देखो तुम भी एक वैंपायर बन गई हो क्या, या खुदा यहां तुम्हें देख ही नहीं रहा बिल्कुल पिन नहीं ग्रेग, मैं तमसे दरफास्ट करती हूँ मुझे काट लो ओ हाँ, मेरा पहला शिकार अब रात के खाने का वक्त हो गया है नहीं क्या हुआ, एरिका मेरा वैंपायर सर एरिका, खोलो इसे मैं तुम्हें तकलीफ नहीं दूँगा ठीक है हम दूसरा मंजबा अपनाएंगे ये तो एक लाजवाब वैंपायर रूम है वो क्या है? एक वैंपायर मागजीन एक वैंपायर कैसे बने? चेकलिस्ट आखें, मेकप, फांक्स हेलस्टाइल, लबास नेल्ज शिक्रिया एरिका, आराम से दोस्त तो आगास करें एरिका, तुम तो बिल्कुल ही नर्ड लग रही हो वैंपायर चश्मे नहीं पहनते मुझे कुछ नहीं देख रहा हलो, मुझे आईड्रॉप चाहिए मैं बस अभी आता हूँ हेई, ग्रेग तुम कहा हो? आउट ओ, यहां हो तुम क्या वाकई? कोई बात नहीं, मेरे साथ इससे भी बुरा हुआ एरिका, यहां से जाओ तुम क्या कर रही हो? तुम ही तन्हा भी नहीं छोड़ सकता मेरा अतबार करो सब कुछ ठीक हो जाएगा यह रही तुम्हारी आईड्रॉप क्या यह वैंपाईर ड्रॉप्स है? ओ, बहुत खूँ एक वैंपाईर के आँखो से दुनिया को देखो वो, मुझे सब दिखा है अब हमने वैंपाईर जैसे आँखे हासिल कर ली मैं तुम्हाले लिए कॉफी लाता हूँ बहुत प्यारा है क्रीम वाली कॉफी ज़्यादा बेहतर होगी मैं उसके लिए यहां एक पैगाम छपा देता हूँ वो देखेगी और उसे मालम हो जाएगा कि मैं उससे मुहबबत करता हूँ यह रही तुम्हारी कॉफी एरिका तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया ग्रेग बहुत लजीज है हेई, मेरे हाथ के ऐसे गंदे हो गर यह अजीब बात है कोई बात नहीं मेकप का वक्त हो गया है मैं ग्रेग को हैरान कर दूँगी ग्रेग, क्या तुम्हें यह पसंदा आया? इससे कुछ नहीं होगा हमें एक माहर मेकप आर्टिस चाहिए ब्रिकोरियो आ गया तयार हो जाओ महतर्मा सबसे पहले चलो इसे साफ करते हैं और अब हम कमाल दिखाएंगे बहुत खुब सुरत है प्रेग, मुझे इल्म नहीं था कि तुम्हें ये भी आता है शुक्रिया ये लो अब हम बैंपार मेकप काट सकते हैं हाँ फैंक्स एहम है पर बात ये है कि तुम्हारे पास नहीं है ऐसे करते हैं तो मैं फैंक कहां से लाँगी? हेई, मायूस नहीं होते हम कुछ कर लेंगे ये लो, हम कैंडी से ले लेंगे क्या, क्या तुम उसके दान कीचने वाले हो? ओ, नहीं, रुको ये रहे, चिपकाते हैं बहुत लाजवाब मुस्कुराहट है बहुत बढ़िया, शुक्रिया खेर, ये बिकार आडिया था वैंपार टेंटिस ये वाले अच्छे लग रहे है मुझे ये वाले पसंद आए ये थोड़े ज़्यादा खतरनाक लग रहे है ब्रट, मुझे डर लग रहा है मेरे साथ चलो, फ्लीज मैं चाहता हूँ तुम खुद इसका सामना करो मैं यह इंतजार करूँगा बहुत प्यारी लग रही हो और मेरे तरफ से ये तुम्हारे लिए तौफा गोल्डन टूथ पेस्ट बहुत खुब, चलो देखते हैं हेई, अभी जाकर अपने दाथ साफ करो ये शानदार है तुम सबसे प्यारी वैंपायर बनोगी दोस्तों, आपको सबसे ज़्यादा कौन से फांक्स पसंद है? गोल्ड या फिर मामुली? कॉमेंट्स में बताएं फांक्स का काम मुकम्मल हुआ देखो ये वैंपायर ड्रेसस कितनी कमाल है तुम्हारे पास एक तो होनी चाहिए हाँ मैं इसे नहीं ले सकती चलो अपने वालिट में देखता हूँ उप्स, कुछ भी नहीं है ठीक है, दूसरी तरफ मुड़ो और जाकना मत मेरा राजदार पिगी बैंग क्या? बेस्टी, तुम भी खाली हो क्या हुआ? हम गरीब हैं हम कुछ पैसे कमा सकते है मैं हूँ एक वापायर चमकता हूँ जैसे सपायर मेरे ख्याल से आठ इसके बस की बात नहीं है दोस्तों, दर्ख्वास थे कि लाइक का बटन दबाएं ताकि हमें जवरी से पैसे मिलें ओ, शुक्रिया लेमनीट इतनी गर्मी में ठंडा ठंडा लेमनीट कोई पीएगा मौसम बहुत ही खराब है प्लाइम ले लो ओ, एक वालिट हेई, आपने इसे गिरा दिया क्या ये आपका है, शुक्रिया तुम इसे रख सकती हो इमानदार होने के लिए शुक्रिया किसमत फुल गए अब मैं नए कप्टे ले सकती हूँ मुझे ये चाहिए क्या लाजवाब लग रही हो एविका तुम करोडों में एक लग रही हो अभी बाकी है इसमें क्या है? चमकादरों का बॉक्स? वो, एक डिबे में एक और डिबा ये बहुत ही कीमती है मेरे खानदानी जेवर इस खास लवे के लिए कुलकुल दुरुस्ट रहेंगी और ये रिंग तुम्हाले लिए है शुक्रिया मुझे बेहत खुशी हुई मैं कमाल लग रहा हूँ, है ना? वैंपार का लिबास मकामल हुआ एरिका, मुझे तुमसे बेपना मुहबबत है तम्हारे पास क्या है, ग्रे? चलो भी, मुझे देखना है कितना प्यारा है, ये बहुत ही घुप सुरत है एक वैंपार पपी मैं इसे एक याद के तौर पर रखूँगी क्या? एरिका? ये एक मज़ेदार फिल्म है ये क्या? फोन है बाद में टेक्स्ट करना होगा ये जरूरी है देखो, अब क्या हुआ? ओ, सेरियल मुझे भूख लग रही है मुझे सेरियल से बेहत नफरत है अपने आपको समभा लो, ग्रे तुम्हें क्या मस्टला है? मुझे जाना होगा इसे क्या हो गया? फिर, हम बालों का क्या करें? ठीक है, चलो शुरू करते हैं एक ब्रश एक बरगर ओ, शुक्रिया मुझे भूख लग रही है ठीक है, ये कौन है? तुम यहां कैसे आए? मुझे जाना होगा ठीक है चलो बालों को सुलजाते हैं नहीं, ये कौन किसी काम की नहीं है मुझे इसी की जरूरत थी उप्स इतनी बड़ी बाग की कहची से विए बरदाश नहीं हुआ ये क्या है? ये बाल काम आ सकते हैं? माशाला तुम्हें ये विट कहां से मिला? मैंने इसे ढूणा है हेलस्टाइल मुकमल हुआ मुझे वैंपार की तहां लंबे नाखों चाहिए खेर, चलो देखते हैं मैं क्या कर सकती हूँ ये तो बेहदासान लग रहा है ये देखो, मेरे लंबे नेल्स दयार है ओ नहीं, नेल्स बहुत कमजोर सावे भूल ग्रेट क्या हुआ? मुझे अपने नाखोंगों के लिए मदद की जरूरत है मैं तकलीट में हूँ ठीक है, मैं मदद करता हूँ मेरा नेल्स सेट हमेशा मेरे काम आता है हो गया नेल्स बहुत ही शानदार लग रही है कितने नुकीले है, मेरे नाख पर खुजली हो रही है मेरे चहरे को क्या हुआ? ये सब इन खतरनाख नाखोंगों का खसूर है मेरे खयाल से नाच्रल नाखोंगों ही बहतर है नेल्स मुकमल होए ये तुम्हारे लिए है, एरिका शुक्रिया, ग्रे एक और चीज वो, ये तो सिल्वर बेंडेंट है तुमने मेरा सॉटिफाइड वामपायर मेकोवर मुकमल किया हमने कर दिखाया मेरी वामपायर लेडी चले ये एक नई वामपायर है कैंडी तो पुरानी हो चुकी है हाँ, ये दुरुस्त कह रहे है अलवदा, तुम कहां जा रहे हो? या तुम कहां में काट सकते हो? प्लीज हम बहुत बड़े फैंस है पीजे हो तुम ये बहुत ए खास वामपायर है तुम कौन हो? यहां से जाओ हे, मेरा क्या? तुम्हारी सेलेबरिटी यहां है ओ, एक पुरानी वेंच्टे डॉल इसे फैक देते है और मुझे ट्राश के आन में फैक दिया हाई, अब्बू एरिका, मेरी जान प्लीज, इस फोड़े को फैक दो ये तो बहुत खूचुरट डॉल है होंगी हम घर आ गए हम कहां से शुरू करें सबसे पहले और सबसे जरूरी है इस घुटने के छेत को सिलना बाड़ा पे, बाड़ा बू बैंडिट सबसे एहम है चलो अब इन कार्टों से छुटकारा दिलाते है यहाँ पर तो बहुत चारे है अगला स्टेप है नेल्स को खूपसूरत बनाना बहुत वक्त से नाखून नहीं काटे और फाइल करेंगे मुझे यकीन नहीं हो रहा हम पॉलिश कर सकते हैं यह शेड बहुत रंगीन है चलो इसे स्टालिस ब्लाक रखते हैं हमने नाखूनों का काम मुकम्मल कर लिया अब सबसे मुश्किल काम के बारी है जो की है इन पिंपल से छुटकारा पाना मैं बहुत एतिया चेने फोर रही हूँ एओ कितना गंदा है यह बहुत ही गलीज था पर तुम पहले से बहतर लग रही हो चलो बालो को दुरूस्ट करते हैं तुम्हारे बाल बहुत ही शानदार है चलो इनके चोटी बनाते है बहुत जादा बहतर है अब मेरे सबसे मन पसंद हिस्से की बारी मेकप चलो अंचाहे बालो को हटा देते हैं चलो आखों से शुरू करते हैं अब हम लिप्स पर काम करेंगे तुम बहुत खुपसूरत लग रही हो मेरा मन पसंद परफियूम जड़कते है अब इस गंदे लिबास को उतार कर कुछ हसीन पहनते है ये? नहीं और इसके बारे में क्या खयाल है? बिलकुल नहीं और इसके बारे में क्या खयाल है? हाँ, ये बहतरीन है तुम बहुत चांदार लग रही हो दिन के आखिर में नहाने से बहुत सुकून मिलता है और तुम यहाँ बैठो एक दुलकश खुपको के साथ नहाना क्या इससे बहतर कुछ और हो सकता है? मुझे भी बबल बात पसंद है तुम चल्ला क्यों रही हो? तुम तो एक दम हकी की वेंच जे की तरह हो मैं बहुत ही जादा खुश हूँ मैं भी? मुझे बचाने के ये शुक्रिया चलो एक दोस्ती वाला डांस करते है मेरे साथ करो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हूँ क्या ये अच्छा है? बल्कुल भी नहीं तो हम क्या करें? तम्हारे जिसा शानदार कैसे बन सकते है? ये तरह हो गया मैं तुम्हें वेंच जे में तब्दील करूँगी ठेंग मैं आ गया मदद केसे चाहिए? खाफ सदा होने के जरूरत नहीं है ठेंग तुम्हारी मदद करेगा धराम ना है कोई बात नहीं ठेंग को अपना काम बखो भी आता है मैं अपने मेकप के लिए सर्फ उस पर ये अदबार करती हूँ अपनी अम्मी की तरह अब ये हुई ना बात चलो तुम्हारा मेकप करते हैं एक ब्रश लेकर आओ ये कुछ ऐसा है जिसकी मुझे कभी आदत नहीं हो सकती पस हो गया लिप प्रिंट दो जल्दी करो बहुत अच्छे से लग गया मुझे मालम था कि दुब्बर अच्छा लगेगा ठिंग बहुत खूब कुछ और भी बाकी है तुम्हें एक बात की जरूरत किसलिए है तुम्हें अभी पता चल जाएगा आइंदा कभी मत करना चलाना बंग करो देखो बाल तो एकदम तुम्हारी तरह लग रहे है हाँ बिल्कुल चलो देखते हैं आप तुम्हें कैसे बदल सकते हैं इसमें धेर सारा सामान है दुल्चस्प है अफसोस तम कॉन्टिटी से ज़ादा क्वालिटी को तबज्जू देती हो मेरे साथ हाओ मेरे पास कुछ है इसे पहन कर देखो एक डॉल ब्रेस मुझे बहतरीन फिटिंग आई है मुझे बहत पसंद आई क्या आप मैं ठीक हूँ चलो तुमारे चेहरे के एक्स्प्रेशन्स को बदलते हैं अपने चेहरे को आराम दो अपना माथा नीचे जुकाओ और आप मुझे घुस्से में देखो नहीं दुबारा क्या कोई असर हुआ मुझे अपना फोन दो हेई ग्रेगरी एक्स को घॉल कर रही हो क्या मुझे तुम बहुत पसंद हो क्या तुमारी जुरत कैसे हुई इरादा मस्बूत हो तो काम्याबी हासिल हो ही जाती है मैं किसी को भी कॉल नहीं कर रही थी तुमने मुझे ड़्या दिया मैं एक अच्छी टीचर हूँ चलो अब तुम्हें परकते हैं तुम बेंच्डे बनने के कितने करीब हो कितन्ज या रेविंज तुम्हें क्या बहतर लगता है एक का इंतिखाब करो हाँ बिल्कुल बिल्ली के बच्चे बिल्ली के बच्चे नहीं जहन पर जोर डालो कॉविर बहुत बढ़िया अगला सवाल है एक खुबसूरत पैलस या एक डरावना कैसल ये बहुत मुश्किल है चलो एक कैसल का इंतिखाब करते हैं एक दम सही हाँ आखरी सवाल तुम क्या चुनोगी एक टाइप राइटर या फिर एक लाप टॉप ओ नहीं मुझे नहीं मालूम मैं क्या चुनू तीन दो मैं टाइप राइटर का इंतिखाब करूँगी और ये सही जवाब है ये मुबारिक हो तुम तयार हो चलो चलते हैं उन्हें दिखा दो बॉस कौन है क्या? क्या ये दो वेंस्टे है? क्या वेंस्टे को बड़े पहमाने पर तयार किया जा रहा है? ओ नहीं तुम मेरे साथ आ रहे हो वापस आओ वो जल्दी वापस नहीं आने वाले अल विदा एक्स एक याँचे जाना अब तुम्हारी बारी आफिरकार स्कार तश्रीफ रखो क्या हो रहा है? मुझे हेलमेट की जरूरत क्यों होगी? इसके बिना मज़ा नहीं आएगा ये पैन नहीं चल रहा क्या तुम मुझे एक पैन दोगी? हाँ, बिल्कुल ये लो तुम इसे रख सकती हो शुक्रिया ये अजीट सी आवाज कैसे है? ये बहुत शांदार धमाका था बहुत बढ़िया ये लो तुम इसी काबिल हो एक और अटार रुक जाओ मैं तुम्हें मज़ेद फेल नहीं करूँगा हमें एक बहुत बहतरीन टीम है ये रहे तुम बदमाशो मैंने तुम्हें पकर लिया वो तुद देखते है मत करो Wednesday तुमने बदमीजी की तमाँ भदे पार कर दी है मैं तुम्हारी वाले दैन से मिलना चाहता हूँ Mr. and Mrs. Adams आपकी बेटी हमारे सेक्योरिटी गाट को फार पेस पर जलाने वाली थी मेरा इतबार मुकमल तोर पर उठ चुका है अब मैं इसे नेवर्मोर से निकाल रही हूँ निकल जाओ मेरी प्यारी बेटी तुम्हें ये मामूली कॉलिज बहुत पसंद आएगा और यहां भी हर कोई तुमसे नफरत करेगा सभी लोग कितने कलरफुल है याइक्स देखो मैंने तुमसे कहा था ना रुको ये लो ये हमारा खांदानी एमिलेट है ये तुम्हारी लिए है बहुत बक्वास है अल्ला खेर करें हमारी प्यारी बेटी हमें तुम पर नाज है मेरी बच्ची अलवेदा मिया बू ये वेंस्डे है वेंस्डे हमारी नई स्टूडेंट हेई ये कितनी मज़ेदार है तश्रीफ रखो बागे स्टूडेंट की तरह चलो हाई बैटने की कोई जगा नहीं है मैं हट जापी हूँ बहुत फूप चलो टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं हाँ बैचारी क्या तुम्हें पेंट चाहिए पें ना समझो के लिए होता है क्रोल्स टाइप राइक्टर इस्तमाल करते हैं माशाला ये तो बहुत ही पुराने खयालाती है तुम्हारा वक्ष खतू पेपर मुझे दो मैंने कमाल कर दिया मैं तुमसे पूरी तरह स्दिम्ट तफिक हूँ मैं तुमसे पुमसे पूरी झाएप बहुत है